नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। अपने बर्ड्स को यदि हेल्दी और खुश रखना चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए? देखिए, जब भी आपका कोई बर्ड्स पालते हैं उसका स्ट्रेस फ्री रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बर्ड्स अक्सर क्या बीमार होते हैं जब वो डिप्रेशन में चले जाते हैं। और डिप्रेशन में जाने का जो मेन पर्पस होता है, यदि बर्ड्स के साइज के हिसाब से आपने यदि केज का चुनाव नहीं किया है, क्योंकि बर्ड्स को फ्री घूमने के लिए, उड़ने के लिए प्रॉपर स्पेस चाहिए होता है। यदि आप अपने बर्ड्स को एक छोटे से पिंजरे के अंदर यदि आप कैद करके रखते हो, उसको मूवमेंट्स के लिए कोई स्पेस नहीं देते हो, तो आपका बर्ड्स ऑटोमेटिक धीरे-धीरे डिप्रेशन में जाकर के बीमार हो सकता है और कई सारी कॉम्प्लिकेशंस आपको अपने बर्ड्स में देखने को मिलेंगे। तो जो फर्स्ट पहली प्रायोरिटी होती है, आपके बर्ड्स का जो घर होता है, केज होता है, वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है अपने बर्ड्स को खुश रखने के लिए। केज का साइज बर्ड्स के स्टैंडर्ड साइज के हिसाब से डबल से ट्रिपल होना चाहिए, ताकि बर्ड्स को फ्री मूव करने के लिए स्पेस होना चाहिए। फिर आता है कि बर्ड्स को कभी भी सिंगल ना पाले। यदि आपका बर्ड्स अकेला है तो वो जो क्या है डिप्रेशन में जाने की पॉसिबिलिटीज उसकी अधिक रहती है। इसलिए बर्ड्स को हमेशा पेयर के अंदर पालना चाहिए, क्योंकि उसमें क्या है, बर्ड्स जो है आपस में बातें करते रहते हैं और बर्ड्स हमेशा खुश रहते हैं, क्योंकि बर्ड्स की जो नॉर्मल एक्टिविटीज़ है पेयरिंग के अंदर वो रहती हैं। बर्ड्स अपने आप को बिजी भी रखते हैं। बर्ड्स को खुश रखने के लिए आप चाहते हो कि आपका बर्ड्स बिजी रहे, तो उनके केज के अंदर उनका जो है घर बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आपको पता है कि बर्ड्स जब ब्रीडिंग सीजन आता है तो ऑटोमेटिक देखेंगे कि बर्ड्स अपने आप को ब्रीडिंग के लिए जब तैयार करते हैं तो मेल और फीमेल आपस में बिजी हो जाते हैं, वो जो है घोंसला बनाने की कोशिश कर सकते हैं। ऐसे में क्या है, आपको बेडिंग मटेरियल जो है केज के बेस में प्रोवाइड करना चाहिए, ताकि मेल और फीमेल मिलकर के दोनों घोंसले को बनाना शुरू करें। इसमें क्या है, बर्ड्स इतने ज़्यादा बिजी हो जाएंगे कि वो सब कुछ भूल जाएंगे। और एक नेचुरल फिनोमिना है, यानी उनके जो बॉडी के हार्मोन्स रिलीज होते हैं उनको ठीक करने के लिए यदि आप उनको ये सब सुविधा नहीं दोगे तो उनके जो हार्मोन इम्बैलेंस आपको देखने को मिलेंगे। जो एक नेचुरल प्रवृत्ति है कि बॉडी के अंदर हार्मोन रिलीज हो रहे हैं, आपने घर दे दिया उसको बना करके, उसने नेस्टिंग चालू कर दी है। मेल और फीमेल बारी बारी से जो है अंडे और बच्चों की देखभाल के लिए मेंटली प्रिपेयर हो गए, इनकी बॉडी में जो हार्मोन रिलीज हो रहे हैं उसी हिसाब से काम करना शुरू कर देते हैं। और आपको पता है कि नेचुरल प्रोसेस होना, बर्ड्स की मीटिंग होना भी एक बहुत अच्छी बात है। यदि आप एक सिंगल बर्ड्स रखते हो तो ऑटोमेटिक वो कहीं ना कहीं इस चीज़ को महसूस कर सकता है। इसलिए बर्ड्स जब पेयर में रहते हैं ज़्यादा खुश रहते हैं और अच्छा हेल्दी लाइफ स्पैन व्यतीत करते हैं। बर्ड्स अपने बच्चों की केयर करना शुरू कर देते हैं, ऑटोमेटिक काफ़ी ज़्यादा समय जो है वो अपने बच्चों की केयर में करते हैं, उनको छोटे से लेकर बड़े तक ग्रो करते हैं। ये बर्ड्स का एक नेचुरल प्रोसेस है कि बर्ड्स को जब भी कभी खुश रखना, हमेशा पेयर्स में पालिए। घर के अंदर केज का साइज बड़ा है, आपने उनकी एक मटकी प्रॉपर ब्रीडिंग के दे रखी है, अब बात आती है कि बर्ड्स को खाने में क्या देना चाहिए जिससे आपका बर्ड्स हेल्दी रहे। देखिए, खाली बर्ड्स को एक सीड्स या दाना दे करके भी आप अपनी फॉर्मेलिटीज़ पूरी मत कीजिए कि आपने उसको खाना दे दिया। खाना उसको न्यूट्रिशन वैल्यू के हिसाब से देना चाहिए, क्योंकि जिसमें सभी न्यूट्रिशन मौजूद हो। खाली जो सीड्स होते हैं वो फैट परसेंटेज होते हैं, उनमें फैट की मात्रा अधिक होती है और न्यूट्रिशन वैल्यू कम होती है। और हम अपने बर्ड्स को हेल्दी, हम बात उनकी हेल्थ की कर रहे हैं, अगर हेल्दी रखना है तो हमें प्रोटीन्स, विटामिन्स, मिनरल्स, ये सभी चीज़ों का कॉम्बिनेशन यदि बर्ड्स की डाइट में रखेंगे तभी आपके बर्ड्स हेल्दी रहेंगे। इसमें आप पैराकीट्स भी देख सकते हो, पिजन्स भी देख सकते हो, यानी सभी बर्ड्स के लिए कॉमन ये है। तो आप उसके लिए क्या है, सीड्स के साथ साथ आप कोशिश कीजिए ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, स्पेशली जो बजरीगर्स में आपको पालक पत्ता, धनिया पत्ता, मेथी पत्ता, ये तीनों चीज़ें आपको ऑल्टरनेटिव बर्ड्स को देनी चाहिए। बर्ड्स इनको एंजॉय करते हैं। जितनी भी हरे पत्तेदार सब्जी, कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन और जिंक, इन सब का ये सोर्स होती है जो कि बर्ड्स की हेल्थ के लिए, हड्डियों के लिए, पंखों की मजबूती के लिए बिल्कुल अच्छी होती है। बर्ड्स को टॉयज़, नंबर ऑफ टॉयज़ ज़्यादा प्रोवाइड कीजिए। आपको पता है कि आपका बर्ड जितना ज़्यादा बिजी रहेगा उतना ही ज़्यादा हेल्दी रहेगा, क्योंकि बर्ड्स जब बिजी नहीं रहेंगे तो ऑटोमेटिक क्या है, बर्ड्स डिप्रेशन में जाएंगे। डिप्रेशन में जाने का जो सबसे ज़्यादा साइड इफेक्ट होता है, बर्ड्स जब बोर होना शुरू होते हैं, बर्ड्स के पास कोई काम नहीं होता, बर्ड्स फेदर प्लकिंग स्टार्ट कर देता है। इसलिए बर्ड्स की फेदर प्लकिंग की प्रॉब्लम ना हो, उनको बिजी रखने के लिए आपके नंबर ऑफ टॉयज़ ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड कीजिए ताकि आपका अपने बर्ड्स अपने आप को बिजी रख करके इस प्रॉब्लम से बचा रहे। बर्ड्स के पीने के पानी में आपको रेगुलर मेडिकेशन कैल्शियम आपको देना चाहिए, विटामिन्स के सिरप आपको उसको रेगुलर पीने के पानी में देनी चाहिए। ये सब चीज़ें भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा बर्ड्स को कैल्शियम के ब्लॉक्स आप उसके केज में दीजिए, क्योंकि आपको पता है बर्ड्स की एक तो कैल्शियम के ब्लॉक्स के दो फायदे होते हैं, एक तो कैल्शियम की रिक्वायरमेंट होती है, दूसरा आप बर्ड्स के जो केज हैं उनकी चोंच जब बढ़ती रहती है वो प्रॉपर नॉर्मल शेप में बनी रहे, तो आप जब कैल्शियम के ब्लॉक्स देंगे, जब बर्ड्स उसको तोड़ेंगे तो उनकी जो बीक है वो ज़्यादा साइज में नहीं बढ़ेगी और उसकी लगातार उसको टच करने से उसकी बीक जो है प्रॉपर रहेगी और उसकी एक्स्ट्रा बीक्स की जो प्रॉब्लम आती, जो चोंच बढ़ जाती, वो प्रॉब्लम आपको कैल्शियम के ब्लॉक्स देने से बिल्कुल भी नहीं आएगी। बर्ड्स को नहलाने का पानी हमेशा रखना चाहिए, उससे भी बर्ड्स खुश रहते हैं। यानी आप हफ्ते में चाहे एक बार दीजिए, या आपको लगता है कि आपका बर्ड्स नहाना पसंद नहीं कर सकता तो उस पर हल्का सा पानी का स्प्रे आप कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि जब बर्ड्स के ऊपर पानी का स्प्रे करते हैं तो बर्ड्स जो है अपनी नेचुरल ग्रूमिंग करता है, यानी बर्ड्स अपने एक एक फैदर्स को संवारना शुरू कर देता है और उससे क्या होता है, उनके पंखों के अंदर चमक होती थी। आपको पता है कि बर्ड्स की बॉडी के अंदर जो है ऑयल सिक्रीट होता है, यानी ऑयल ग्लैंड्स होते हैं। और बर्ड्स आपने अब तक देखा होगा जब भी कभी नहाता है तो एक एक फेदर्स को वो बॉडी में जो ऑयल निकलता है, अक्सर वो देखेंगे वेंट वाले पोर्शन में वहाँ पे ग्लैंड्स होता है, वहाँ से ऑयल सिक्रेट होता है। बर्ड्स पहले वहाँ से ऑयल लेता है, फिर एक एक करके एक एक फेदर्स को उसको क्लीन करता है, यानी उस ऑयल को पूरी बॉडी पे सेपरेट करने की कोशिश करता है। ये एक नेचुरल फिनोमिना है, नेचुरल प्रोसेस आप कह सकते हो, जो कि बर्ड्स अपने आप को सजने संवारने के लिए करता है और ये बर्ड्स को हेल्दी रखने के लिए, उसके एक्टिविटीज़ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसलिए ग्रूमिंग के लिए बाथिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी बर्ड्स के लिए। यदि आप बाथिंग नहीं दे पाते, प्रोवाइड नहीं कर पा रहे तो आप उसको दीजिए ताकि उसके फेदर्स में जो चमक है बराबर बनी रहे और आपका बर्ड्स की जो फिजिकल एक्टिविटीज़ है, जो ग्रूमिंग की जो एक नेचुरल प्रोसेस है, उससे कहीं आपका बर्ड्स वंचित ना हो जाए। बर्ड जो है टॉयज से बहुत जल्दी बोर हो जाते हैं। कोशिश करनी चाहिए दो या तीन महीने के अंदर उनके टॉयज चेंज कर देने चाहिए, क्योंकि बर्ड्स अक्सर क्या करते हैं, उन टॉयज़ को अपनी बीक से जो है काटना शुरू कर देते हैं। जो लार्ज पैराकीट्स होते हैं वो तो पूरे टॉयज़ को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। इसलिए हर दो महीने में यदि आप बर्ड्स के टॉयज़ चेंज कर देंगे तो बर्ड्स जो नए टॉयज़ आएंगे उनके साथ और ज़्यादा अच्छे से खुश रहेगा। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया कि हम अपने बर्ड्स को कैसे खुश रख सकते हैं, कुछ ज़रूर टिप्स। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।